नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत अभिनंदन है टीचर्स फैमिली, टीटी फैमिली, शिक्षकों के परिवार Jaiswal Coaching Center पर पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों आज की क्लास में हम बात करेंगे ctet की बात करेंगे, ctet प्रीवियस ईयर के पेपर्स की बात करेंगे, ctet के साथ साथ अदर जो स्टेट लेवल टीटी एग्जाम होते हैं उनके लिए भी आपके इम्पोर्टेंट यह क्लास होने वाली है। बाल विकास की क्लास करेंगे, ctet 2016 का बाल विकास सीडीपी का सॉल्व पूरा पेपर करने वाले हैं, डिटेल के साथ चर्चा करने वाले हैं। 30 महत्वपूर्ण लाजवाब प्रश्न करेंगे, आप सभी लोग तैयार हो जाइएगा इन 30 महत्वपूर्ण प्रश्नों को अटेंड करने के लिए बाई Jaiswal Coaching Center. जिसमें से पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है कि लेव वाइगोत्स्की के समाज संरचना सिद्धांत में दृढ़ विश्वास रखने वाले शिक्षक के नाते आप अपने बच्चों के आकलन के लिए निम्नलिखित में से किस विधि को वरीयता देंगे? मानकीकृत परीक्षण, सहयोगी प्रोजेक्ट, तथ्यों पर आधारित प्रत्यास्मरण के प्रश्न या वस्तुपरक बहुविकल्पी प्रकार के प्रश्नों की बात करेंगे। तो लेव वाइगोत्स्की के समाज संरचना सिद्धांत में दृढ़ विश्वास रखने वाले शिक्षक के नाते आप अपने बच्चों के आकलन के लिए जिस विधि को वरीयता देंगे वह विधि कहला जाती है सहयोगी project. Second option is the right answer. इसके बाद आपका सेकंड प्रश्न, अपनी कक्षा की व्यक्तित्व भिन्नताओं से निपटने के लिए शिक्षक को क्या चाहिए? कि शिक्षक बच्चों को उनके अंकों के आधार पर अलग कर उनको नामित करे, शिक्षण और आकलन के लिए समान मानक तरीके, या बच्चों से बातचीत करें और उनके दृष्टिकोण को महत्व दें, या कह सकते हैं विद्यार्थियों के लिए कठोर नियमों को लागू करें। आप सभी लोग जब नियुक्त होगी, आप लोग अध्यापक अध्यापिका बनेंगे तो अपनी कक्षा के व्यक्तित्व जो भिन्नताएं होती हैं उनसे निपटने के लिए एक शिक्षक के रूप में क्या करना चाहिए? एक शिक्षक के रूप में बच्चों से बातचीत करें और उनके दृष्टिकोण को महत्व देना इम्पोर्टेंट हो जाता है। थर्ड वाला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। इसके बाद है आपका अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, आकलन उद्देश्यपूर्ण होता है। देखिए कोई भी आकलन उद्देश्यपूर्ण कैसा होता है, यदि उसमें क्या होना चाहिए, तो कोई भी आकलन उद्देश्यपूर्ण तभी हो सकता है यदि इससे विद्यार्थी और शिक्षकों को प्रतिपुष्टि अर्थात फीडबैक प्राप्त होता है, तो वह आकलन उद्देश्यपूर्ण हो जाता है। तो वह आकलन उद्देश्यपूर्ण तभी हो सकता है यदि इससे क्या हो, विद्यार्थी, बालक बालिकाओं, अध्यापक अध्यापिकाओं, शिक्षकों को प्रतिपुष्ट फीडबैक प्राप्त हो, तभी वह आकलन उद्देश्यपूर्ण हो सकता है। पहला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा एनसीएफ 2005 के अनुसार शिक्षक की क्या भूमिका है? आप सभी लोग जानते हैं एनसीएफ 2005 से ctet का एग्जाम हो या अदर स्टेट लेवल के एग्जाम हो, सभी टीटी एग्जाम में पूछा जाता है। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा एनसीएफ 2005 के अनुसार शिक्षक की क्या भूमिका होती है? एक सुविधादाता के रूप में होती है।
शिक्षक की भूमिका क्या है? एक सुविधादाता के रूप में, बच्चों को समझाने के रूप में, बच्चों को कहीं दिक्कत आ रही है उसको बताने के रूप में, तो एक सुविधा हो गई। कहीं अगर हमें प्रॉब्लम्स आ रही है, उस प्रॉब्लम को कोई सॉल्व कर रहा है, ठीक है, तो आप अच्छे तरीके से समझते हैं। अगला, अनुसंधान सुझाते हैं कि एक विविध कक्षा में अपने विद्यार्थियों से शिक्षिका की अपेक्षाएं विद्यार्थियों की जो अधिगम होता है उसका एकमात्र निर्धारक होता है, पर महत्वपूर्ण प्रभाव छोड़ती है, के साथ संबंधित नहीं मानी जाती, पर कोई प्रभाव नहीं छोड़ती। देखिए, अनुसंधान सुझाते समय एक जो विविध कक्षा में अपने विद्यार्थियों से शिक्षिका की अपेक्षाएं विद्यार्थियों में जो अधिगम होता है वह अधिगम पर महत्वपूर्ण प्रभाव छोड़ती है। अनुसंधान सुझाते समय एक विविध कक्षा में अपने विद्यार्थियों से शिक्षिका की अपेक्षाएं क्या होती हैं विद्यार्थियों के अधिगम में, उस पर महत्वपूर्ण प्रभाव छोड़ती है। Second option is the right answer. अगला प्रश्न है, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को शामिल करना क्या कहलाएगा? जो विशेष आवश्यकता वाले बच्चे होते हैं उनको शामिल करना क्या कहलाता है? देखिए, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को शामिल करना शिक्षण के प्रति दृष्टिकोण, विषय वस्तु और धारण परिवर्तन की अपेक्षा रखता है। फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे ctet ने सही माना है। अगला, विविध प्रकार की सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक पृष्ठभूमि के बच्चे से युक्त कक्षा सभी विद्यार्थियों के अनुगम अनुभव को बढ़ाती है, यह कथन कैसा लगेगा? देखिए, जब आपकी नियुक्त होगी, आप लोग अध्यापिका शिक्षक बनेंगे तो आपको यह प्रश्न समझना बहुत ज़रूरी हो जाता है कि विविध प्रकार की सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक पृष्ठभूमि के बच्चे से युक्त अगर कक्षा है तो सभी विद्यार्थियों के अधिगम अनुभव को बढ़ा रही है, तो यह कथन कैसा हो जाएगा? यह कथन हो जाएगा सही, क्योंकि बच्चे अपने साथियों में अनेक कौशल सीखते हैं। देखिए, क्योंकि विविध प्रकार की सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक पृष्ठभूमि के अलग-अलग बच्चे होते हैं, अलग-अलग समाज है, आर्थिक स्थिति अलग है, अलग-अलग सांस्कृतिक सांस्कृतिक है, ठीक है, तो इन विद्यार्थियों के अनुभव अनुभव को बिल्कुल सही होगा, क्योंकि ये साथियों से अनेक एक दूसरे से क्या है, अनेक कौशल सीखते हैं, इसलिए द राइट आंसर, राइट कथन दिया गया है। सुनने में अगर कोई बच्चा असमर्थ है तो उसका राइट आंसर क्या होगा? देखिए, कोई भी बच्चा अगर सुनने में असमर्थ होता है, मतलब नियमित विद्यालय में बहुत अच्छा कर सकता है यदि उसे उपयुक्त सुविधा और साधन उपलब्ध कराया जाए। अगर नियमित कोई विद्यालय है वो बच्चा कर सकता है, बशर्ते क्या होना चाहिए, उसे उपयुक्त सुविधा और साधन उपलब्ध होना जाना चाहिए। ठीक है, आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता प्रतिभावान शिक्षार्थी की होती है? आप सभी लोग जानते हैं, ज्ञानी सर्वविख्याता लोग हैं, तो प्रतिभावान शिक्षार्थी बालक बालिका की विशेषता क्या हो सकती है? उसकी विशेषता यह हो सकती है, यदि कक्षा की गतिविधियां अधिक चुनौतीपूर्ण नहीं होती हैं तो वह कम प्रेरित अनुभव करता है और ऊब जाता है, क्योंकि बच्चा प्रतिभावान है। और जो कि जो प्रतिभावान होता है उसको चुनौती जो होती है ना, उसको चुनौती अच्छी लगती है। अगर आपको लक्ष्य पाना है ठीक है, तो लक्ष्य में जो तकलीफें और कठिनाइयाँ आती हैं वो आपके अच्छे लगने लगे जी, तो समझ जाइएगा लक्ष्य बिल्कुल आपके करीब है। ठीक है, इसका रीजन आपको समझ में आ चुका है। अगले प्रश्न की बात करेंगे। एक शिक्षिका अपनी प्राथमिक कक्षा में प्रभावी अधिगम को बढ़ा सकती है। तो कोई शिक्षिका अध्यापक अध्यापिका है, वे अपनी प्राथमिक कक्षा में यानी प्राइमरी स्कूल के लिए बात कर रहे हैं, first class to fifth class की बात करेंगे, प्रभावी अधिगम को कैसे बढ़ा सकती है? तो प्रभावी अधिगम को विषय वस्तु को विद्यार्थियों के जीवन के साथ संबंधित करके बढ़ा सकती है। जो फोर्थ ऑप्शन दिया गया है वह आपका लेडी यहाँ पे सही हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न प्यारा सा प्रश्न दिया गया है और प्यारा सा फीडबैक आप लोग कीजिएगा। बच्चों के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही दिया गया है? पहला दिया गया कि बच्चे जानकारी के निष्क्रिय प्राप्तकर्ता होते हैं, बच्चे समस्या समाधान करता होते हैं, बच्चे वैज्ञानिक शोधकर्ता होते हैं, बच्चे के पर्यावरण के सक्रिय अन्वेषक होते हैं। सभी कमेंट कीजिएगा मेरे प्यारे प्यारे भाइयों के प्यारी प्यारी बहनें गृहिणी जिनका सपना है टीटी एग्जाम को एक सौ एक परसेंट फतेह करना। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद। दोस्तों बच्चों के बारे में जो कथन हमारे चार कथन दिए गए हैं कि बच्चे जानकारी के निष्क्रिय प्राप्त करता होते हैं, बच्चे समस्या समाधान करता है, बच्चे वैज्ञानिक शोध करता है, बच्चे पर्यावरण के सक्रिय अन्वेषक हैं। देखिए आप सभी लोग जानते हैं कि बच्चे जानकारी के सक्रिय प्राप्त करता होते ना कि निष्क्रिय। तो पहला तो गलत दे दिया गया आपका। इसके बाद बच्चा समस्या समाधान करता हो, बिल्कुल सही बात है। बच्चे वैज्ञानिक शोध करता होता है, बिल्कुल सही बात है। बच्चे पर्यावरण के प्रति सक्रिय अन्वेषक है। तीनों पॉजिटिव दी गई, समस्या समाधान करता, वैज्ञानिक शोध करता और सक्रिय अन्वेषक, तीनों पॉजिटिव चीज़ें हैं, लेकिन निष्क्रिय एक निगेटिव दिया गया है। तो फर्स्ट को छोड़कर टू थ्री फोर यानी कि पहला ऑप्शन जो है यह बच्चों के बारे में सही दिया गया है। इसके बाद बात करेंगे अगले प्रश्न की। दोस्तों विद्यार्थियों में संप्रत्यात्मक विकास को प्रोत्साहन देने के लिए कौन सी विधि सबसे प्रभावी होती है? विद्यार्थियों में संप्रत्यात्मक विकास को प्रोत्साहन देने के लिए सबसे विधि प्रभावी आपकी कौन सी कहला जाती है? सभी बताइएगा। देखिए सबसे प्रभावी जो विधि कहलाएगी वह कहलाएगी विद्यार्थियों को बहुत से उदाहरण देना और उन्हें तर्क शक्ति का उपयोग करने के लिए प्रोत्साहित करना। प्रोत्साहित शब्द बहुत इंपॉर्टेंट कुछ शब्द होते हैं, कुछ लाइनें होती हैं जो आपके माइंड पे स्टोर कर लेना है। अगला, प्राथमिक विद्यालय के बच्चे उस वातावरण में सबसे प्रभावी ढंग से सीखेंगे, यानी प्राइमरी स्कूल के बच्चे जो होंगे उस वातावरण, अब वातावरण ऑप्शन दिए गए हैं तो किस वातावरण में सबसे प्रभावी ढंग से सीखेंगे, वह वातावरण कौन सा होगा? वह वातावरण होगा जहां उनकी संवेगात्मक आवश्यकताओं की पूर्ति होती है और वे अनुभव करते हैं कि वे महत्वपूर्ण हैं। तो वहाँ पर प्राथमिक विद्यालय के बच्चे इस तरह के वातावरण में सबसे प्रभावी ढंग से सीखते हैं जहां उनकी संवेगात्मक आवश्यकता की पूर्ति भी होती है और अनुभव करते हैं कि वे महत्वपूर्ण भी हैं।
इसके बाद है आपका अगला प्रश्न। देखिए, एक बच्चा खिड़की के सामने से सामने से एक कौवे को उड़ता हुआ देखता है और कहता है एक पक्षी, इससे बच्चे के विचार के बारे में क्या पता चलता है। यानी खिड़की के बाहर वह देखता है और कहता है पक्षी, तो यह विचार किस प्रकार का कहला जाएगा। देखिए, यह जो विचार होगा, विचार दिया गया है बच्चे की स्मृतियां पहले से भंडारित होती है, ये तो गलत हो गया। बच्चे में पक्षी का प्रत्यय विकसित हो चुका है, बिल्कुल सेकंड ऑप्शन सही होगा कि बच्चे में जो है पक्षी का प्रत्यय विकसित हो चुका है, तभी वह कौवे को देखकर कहला पक्षी। बच्चे ने अपने अनुभव बताने के लिए भाषा कुछ उपकरणों का विकास कर लिया है, ऐसा नहीं है। तो जो सेकंड ऑप्शन दिया गया है सही होगा, यानी कि केवल बी ऑप्शन, फोर्थ ऑप्शन जो दिया गया है, ठीक है, तो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। इसी प्रकार के CTET exam में प्रश्न जो है पूछे भी जाते हैं। अगला प्रश्न है, कोई शिक्षिका अपने विद्यार्थियों को क्या कहे कि उन्हें भीतरी प्रेरणा के साथ कार्य करने के लिए प्रोत्साहित कर सके। कोई भी शिक्षिका, कोई भी अध्यापक अध्यापिका अपने बालक बालिकाओं को क्या कह दे कि वह भीतरी प्रेरणा के साथ कार्य करने के लिए प्रोत्साहित कर सके, क्या कह दे। तो उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसे करने की कोशिश करो, तुम सीख जाओगे। जी हाँ दोस्तों, शिक्षिका अपने विद्यार्थियों से कहे कि तुम लोग इसे करने की कोशिश करो, तुम लोग सीख सकते हो और आगे जा सकते हो। इस प्रकार विद्यार्थियों को भीतरी प्रेरणा मिलती है और कार्य करने के लिए वह प्रोत्साहित हो जाते हैं। अगला जो प्रश्न दिया गया है बहुत ही अच्छा इंपॉर्टेंट प्रश्न दिया गया है कि कोई शिक्षिका अपने विद्यार्थियों को अध्ययन के लिए अध्ययन करने हेतु आंतरिक रूप से उत्प्रेरित करने के लिए कैसे प्रोत्साहित कर सकती है। आपकी नियुक्त होती है, आप लोग अध्यापक अध्यापिका बनते हैं, आप ही शिक्षिका हैं, आप ही अध्यापक हैं कि अपने विद्यार्थियों को अध्ययन के लिए अध्ययन करने हेतु आंतरिक रूप से अगर उत्प्रेरित करने हैं तो उसके लिए प्रोत्साहन किस प्रकार से आप लोग कर सकते हैं या कर सकते हैं। तो उसके लिए प्रोत्साहन होता है कि व्यक्तिगत लक्ष्य निर्धारित करें और उनमें निपुणता पाने में उन्हें मदद करें। थर्ड वाला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न दिया गया, किसी प्रारंभिक कक्षा में प्रभावशाली शिक्षक का उद्देश्य विद्यार्थियों को प्रेरित करना होगा। देखिए, कोई भी प्रारंभिक कक्षा में प्रभावशाली शिक्षक का उद्देश्य किस प्रकार का, प्रभावशाली शिक्षा का उद्देश्य जो है विद्यार्थियों को उत्प्रेरित करना होगा। किस प्रकार से उत्प्रेरित करना हो जाएगा, तो यहाँ पे दोस्तों हो जाएगा सीखने के लिए, जिससे वे क्या करें, जिज्ञासु बने और सीखने के लिए सीखना ही पसंद करें। तो सीखना शब्द, जिज्ञासु बनना, ये अपने आप में पॉजिटिव है। तो कुछ शब्द आपको ध्यान देना है, ऑप्शन को देखकर ही आप लोग सही आंसर लगा लेंगे, ठीक है।
अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा उदाहरण है जो प्रभावशाली विद्यालय की प्रथा का कहलाता है? यहाँ पे ये, ये ध्यान देना, प्रभावशाली विद्यालय की प्रथा शारीरिक दंड, निरंतर तुलनात्मक मूल्यांकन, व्यक्ति सापेक्ष अधिगम या प्रतियोगात्मक कक्षा की बात करते हैं। तो ऐसा उदाहरण जो प्रभावशाली विद्यालय की प्रथा का हो वह कौन सा कहला जाएगा? तो वह कहला जाता है व्यक्तिगत सापेक्ष अधिगम। क्या हो जाएगा? व्यक्तिगत सापेक्ष अधिगम की बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है कि विकास का सिर पदाभिमुख दिशा सिद्धांत व्याख्या करता है कि विकास किस प्रकार से आगे बढ़ता है। कि देखिए ये इस टॉपिक से एक प्रश्न अवश्य पूछा जाता है, हर टीटी हर CTET exam में पूछा गया प्रश्न, ठीक है। तो एक चीज ध्यान देना है, वो चीज क्या है आपकी, पहले जान लीजिए कि सिर पदाभिमुख, सिर मतलब सिर पद यानी पैर, यानी सिर से पैर की दिशा होती है, सिर से पैर की ओर दिशा सिद्धांत आपने पढ़ा होगा। बच्चे का विकास कहाँ से होता है? सिर से पैर की ओर, इसी को ही सिर पदाभिमुख दिशा बोला जाता है, सिद्धांत बोला जाता है। अगला प्रश्न है, भाषा विकास के लिए सबसे संवेदनशील समय निम्नलिखित में से कौन सा कहला जाएगा? तो भाषा विकास के लिए सबसे संवेदनशील जो समय कहलाता है वह कौन सा कहलाता है? मध्य बचपन का, जन्म पूर्व, वयस्क का या प्रारंभिक बचपन का समय कहलाता है। तो भाषा विकास के लिए सबसे संवेदनशील जो समय हमारा कहला जाता है वह कहला जाता है प्रारंभिक बचपन का समय, सबसे संवेदनशील समय माना जाता है। अगला प्रश्न ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा हिस्ट्री टाइप दिया गया है कि एक छः वर्ष की लड़की खेल कूद में असाधारण योग्यता प्रदर्शन करती है, साधारण नहीं असाधारण कर रही है। उसके माता पिता दोनों ही खिलाड़ी हैं, उसे नित्य प्रशिक्षण प्राप्त करने भेजते हैं और सप्ताहांत में उसे प्रशिक्षण भी देते हैं। बहुत संभव है कि उसकी क्षमताएं निम्नलिखित दोनों के बीच परस्पर प्रतिक्रिया का परिणाम होगी। किसका परिणाम हो जाएंगे? देखिए उसके माता पिता भी स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, ठीक है, तो ये कैसा आपका एग्जाम्पल हो जाता है? ये एग्जाम्पल हो जाता है अनुवांशिकता और पर्यावरण का। पहली बात, उसके माता पिता दोनों खिलाड़ी हैं तो अनुवांशिकता हो गया, और उसको भेज रहे हैं प्रशिक्षण के लिए, साथ ही साथ सप्ताह के अंत में उसे खुद प्रशिक्षण देते हैं, तो उसका पर्यावरण भी आपका इंपॉर्टेंट है, जहाँ बच्ची रह रही है, खेलती है, कूदती है, सीखती है, तो अनुवांशिकता और पर्यावरण के बीच का परिणाम ही ऐसा है कि वह बच्ची जो है खेल कूद में साधारण नहीं बल्कि असाधारण है। असाधारण मतलब उससे ज़्यादा बेस्ट, यानी अच्छे तरीके से खेल लेती है, समझ लेती है। निम्नलिखित में से कौन सा समाजीकरण के गौण वाहक हो सकते हैं? तो समाजीकरण के गौण वाहक कौन होते हैं? आप सभी लोग जानते हैं विद्यालय और आस पड़ोस। समाजीकरण सबसे गौण वाहक होते हैं विद्यालय और उसके पास और पड़ोस होता है।
क्योंकि सामाजिक गौण वाहक की बात करते हैं। लेव वाइगोत्स्की के अनुसार संज्ञानात्मक विकास का मूल कारण क्या होता है? तो लेव वाइगोत्स्की के अकॉर्डिंग संज्ञानात्मक विकास का मूल कारण ही सामाजिक अन्योन्य क्रिया होता है। First option is the right answer. Telegram group से जुड़िए, सर्च कीजिए टेलीग्राम में Jaiswal Coaching Center, ये सारे फ्री में नोट्स और पीडीएफ फाइल आपको प्राप्त होंगे। जी हाँ दोस्तों, किसी बच्चे का दिया गया विशिष्ट उत्तर कोलबर्ग के नैतिक तर्क के सोपानों की विषय वस्तु के किस सोपान के अंतर्गत आएगा? यदि आप ईमानदार हैं तो आपके माता-पिता आप पर गर्व करेंगे, इसलिए आपको ईमानदार रहना चाहिए। तो इस प्रकार के एग्जाम्पल्स जो पूछे जाते हैं CTET exam में, तो वह कहलाता है सामाजिक संकुचन अनुकूलन। क्या होगा? यदि आप ईमानदार हैं तो आपके माता-पिता आप पर गर्व करेंगे, इसलिए आपको ईमानदार रहना चाहिए। तो यह नैतिक तर्क के सोपानों के विषय वस्तु के किस सोपान के अंतर्गत आएगा? सामाजिक संकुचन अनुकूलन सोपान के अंतर्गत आ जाएगा। अगला जो प्रश्न है कि जीन पियाजे जी के अनुसार अधिगम के लिए इनमें से आवश्यक क्या होता है? वयस्कों के व्यवहार का अवलोकन, शिक्षार्थी के द्वारा पर्यावरण की सक्रिय खोजबीन, ईश्वरीय न्याय पर विश्वास, शिक्षकों और माता-पिता द्वारा पुनर्बलन की बात की जाती है। तो जीन पियाजे जी के अनुसार अधिगम के लिए सबसे आवश्यक क्या हो जाता है? वह आवश्यक हो जाता है शिक्षार्थियों के द्वारा पर्यावरण की सक्रिय खोजबीन। Second option is the right answer. इसके बाद है दोस्तों अगला प्रश्न कि जीन पियाजे जी के अनुसार प्रारूप या स्कीम जो होता है इसको निर्माण वर्तमान योजनाओं के अनुरूप बनाने हेतु नवीन जानकारी में संशोधन और नवीन जानकारी के आधार पर पुरानी योजनाओं में संशोधन के परिणाम के रूप में घटित होता है। तो इन दो प्रक्रियाओं को किस प्रकार से जाना जाता है या जाना जाएगा? तो इन दोनों प्रक्रिया और घटनाओं को दोस्तों समावेशन और समायोजन के रूप में जाना जाता है। क्या हो जाएगा? जीन पियाजे के अनुसार स्कीमा जो वर्तमान योजना है इसके अनुरूप बनाने हेतु नवीन जानकारी में अगर संशोधन हो रही है, नवीन जानकारी में संशोधन होना मतलब समावेशन की बात हो रही है, और नवीन जानकारी के आधार पर पुरानी योजनाओं में संशोधन का परिणाम जो होता है वह कहलाता है आपका समायोजन। तो समावेशन समायोजन दोनों चीज़ों को अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा। देखिए, किसी प्रगतिशील कक्षा की व्यवस्था में शिक्षक एक ऐसे वातावरण को उपलब्ध कराकर अधिगम को सुगम बनाता है जो नियामक है, खोज को प्रोत्साहन देता हो, समावेशन को हतोत्साहित करता हो या आवृत्ति को बढ़ावा देता हो। किसी प्रगतिशील कक्षा की व्यवस्था में शिक्षक एक ऐसे वातावरण को उपलब्ध कराकर अधिगम को सुगम बनाता है जो आवृत्ति को बढ़ावा देता हो, बार-बार करने की बढ़ावा देता हो, तभी प्रगतिशील यहाँ पे हो सकता है।
अगला बुद्धि से संबंधित प्रश्न आया है कि हावर्ड गार्डनर का बहुबुद्धि का जो सिद्धांत है वह क्या सुझाता है, क्या बताता है। तो हावर्ड गार्डनर का जो बहु बहुबुद्ध बहुबुद्ध का सिद्धांत के कौन हो जाएंगे, हावर्ड गार्डनर हो जाएंगे। और हावर्ड गार्डनर इसके द्वारा क्या सुझा रहे हैं, तो हावर्ड गार्डनर इसके द्वारा सुझा रहे हैं या बता रहे हैं कि शिक्षक को चाहिए विषय वस्तु का वैकल्पिक विधियों से पढ़ाने के लिए बहुबुद्धियों को एक रूपरेखा की तरह ग्रहण करें। क्या चाहिए, क्या बता रहे हैं, शिक्षक को चाहिए कि विषय वस्तु का वैकल्पिक विधियों को पढ़ाने के लिए बहुबुद्धियों को एक रूपरेखा की तरह ग्रहण करें। इसके बाद है आपका अगला प्रश्न। दोस्तों, कोई पाँच साल की लड़की एक टी शर्ट की तह को करते अपने आप को बता या बात करती है। कोई पाँच साल की लड़की है, बच्ची है, जो एक टी शर्ट को तय करते अपने आप से बात करती है। लड़की द्वारा प्रदर्शित व्यवहार के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही हो जाएगा? ठीक है, उसके प्रदर्शित व्यवहार में देखा जाए तो वह सही होगा कि जीन पियाजे जी और लेव वाइगोत्स्की इसकी व्याख्या बच्चे के द्वारा अपनी माँ के अनुकरण के रूप में करेंगे। ये होगा जीन पियाजे जी और लेव वाइगोत्स्की किसकी व्याख्या जो है बच्चे के द्वारा अपनी माँ के अनुकरण के द्वारा होगा। क्यों होगा? देखिए, जीन पियाजे जी और लेव वाइगोत्स्की इसकी व्याख्या बच्चों के द्वारा अपनी माँ के अनुकरण के रूप में करेंगे। इसका रीजन इसलिए है क्योंकि लड़की में ऐसे गुणों का विकास माता के क्रियाकलापों को देखकर ही उत्पन्न होता है, इसलिए जो है बच्चे द्वारा अपनी माँ के अनुकरण के रूप में होगा। बाल विकास का थर्टी नंबर प्रश्न है कि लिंग क्या होता है? शारीरिक संरचना, जैविक सत्ता, सहज गुण या सामाजिक संरचना। ये ctet 2016 में पूछा गया प्रश्न था, तीस क्वेश्चन में पूछे गए प्रश्न थे। तो यहाँ पे लिंग जो होगा वह जैविक सत्ता कहला जाएगी या शारीरिक संरचना कहला जाएगी। सभी लोग बताइए। इस प्रश्न को हम आप सभी के लिए मॉक क्वेश्चन के रूप में दे रहे हैं। यह प्रश्न आप सभी को कमेंट करके बताना है कि फर्स्ट और सेकंड दोनों में से कौन सा आपका राइट आंसर हो जाएगा, ये चारों में से आपका कौन सा राइट आंसर होगा। और ये थर्टी प्रश्न आपको समझ में अच्छे तरीके से आए या नहीं आए, नीचे कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिएगा। सारे प्रीवियस के पेपर करेंगे, मॉडल पेपर, प्रैक्टिस पेपर करेंगे, क्योंकि टीटी एग्जाम को फतेह करना है तो एक एक इंपॉर्टेंट है आपकी। ctet की तैयारी कर रहे हैं तो ये भी आपके लिए बेस्ट है, और अदर स्टेट लेवल की भी तैयारी कर रहे हैं तो भी आपके लिए बेस्ट है प्राइमरी लेवल की। तो सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं आपकी अगली सेवन पी एम में लाइव क्लास के माध्यम से। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम।